हाय फ्रेंड्स, मैं विवेक सिंह राजपूत आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं अपने VSR ADDA पे। तो दोस्तों आज का हम Current Affairs लेकर आए हैं और जो कि जितनी भी आगामी परीक्षा होने वाली है, चाहे वो आपका एसएससी का हो या बैंकिंग का हो या रेलवे का हो या स्टेट पीसीएस हो या फिर आपका यूपीएससी का एग्जाम हो, Current Affair एक ऐसा टॉपिक है जो हर एग्जाम में पूछा जाता है। अगर कोई बच्चा ये बोलता है कि नहीं मैं बस इसी चीज के लिए तैयारी कर रहा हूँ, मैं इसके लिए कर रहा हूँ, तो ये ऐसा नहीं है। Current Affair है हर चीज में काम आता है, ठीक है। तो आपका ज्यादा समय ना लेते हुए आज का हम पहला सवाल लेते हैं। तो आपके सामने स्क्रीन पे सवाल है कि पचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? अभी जो जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो सर ये आपके फसानो इटली में हुआ था। कहाँ पे हुआ था सर? तो ये आपका इटली में हुआ था। थोड़ा सा इसके बारे में आपको फैक्चुअल चीजें बता दूं कि जी शिखर सम्मेलन, जो जी सेवन शिखर सम्मेलन था वो 13 से 15 जून 2024 को अपुलिया के फसानो शहर में आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। ये ऑलरेडी हो चुका है और प्रधानमंत्री मोदी ने जी सेवन शिखर सम्मेलन में भाग लिया है और जी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 में भारत की 11वें भागीदारी होगी और प्रधानमंत्री मोदी की जी सेवन शिखर सम्मेलन में लगातार पांचवी बार भागीदारी होगी। इसमें दो चीजें फैक्ट बताई गई है। इसमें बताई गई है कि जो इंडिया जो पार्टिसिपेट किया है, इंडिया इसमें कितनी बार पार्टिसिपेट किया है इस बार, तो सर ये 11 टाइम्स किया है। अगर मैं बात करूं कि पीएम मोदी की बात करूं कि पीएम मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में कितने बार सम्मिलित हुए हैं, तो सर ये इनका ये पांचवा बार था। कितना बार था सर? ये पांचवा बार था। और इंडिया का इसमें कितना था? तो इंडिया का सर ग्यारहवां बार था। थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं, रसिया जो है यूरोप, यूरोप में देश जो है राजधानी रोम हुआ, इसका मुद्रा क्या है? इटली के बारे में पूछ रहा है तो इटली के बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं, इटली का राजधानी कहाँ है सर? तो रोम है। और इसकी मुद्रा क्या है? तो यूरो है। और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? तो इटली के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं आपके सर्जियो मेटरेला। कौन है सर इटली के राष्ट्रपति? सर्जियो मेटरेला। चलिए अब अगला सवाल देखते हैं कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो आप सभी को पता है कि भारत ने आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप इस बार जीत लिया है और कितने सालों बाद जीता है? तो सर ये आपका 17 सालों बाद जीता है। कितना सालों बाद जीता है सर? तो ये आपका 17 सालों बाद जीता है। थोड़ा इसे इसके बारे में आपको फैक्चुअल चीजें बता दूं कि भारत ने फाइनल में दक्षिण अफ्रीका को हराकर आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 का खिताब दूसरी बार जीता है। भारत ने पिछली बार टी ट्वेंटी विश्व कप 2007 में ये खिताब जीता था, ठीक है। और 2024 आई, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप में बता दूं कि सर ये आपका नौवां संस्करण था।
ये जो आईसीसी टी ट्वेंटी जो हुआ था ये कैमा संस्करण था सर? तो ये आपका नौवां संस्करण था। इसका आयोजन कब से कब किया गया? तो सर इस आयोजन इसका एक जून से लेके उनतीस जून 2024 तक इसका किया गया। कब से कब तक? तो सर एक जून से लेके उनतीस तक। इसके मेजबानी देश कौन सा था? तो दो देश मिलके इसको होस्ट कर रहे थे, एक आपका वेस्ट इंडीज था और दूसरा आपका यूएसए था। दो देश मिलके इसको क्या कर रहा था सर? मेजबानी कर रहा था। एक आपका वेस्ट इंडीज था और दूसरा आपका क्या था? यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। इसके प्रशासक कौन थे? एडमिनिस्ट्रेटिव, तो sir ICC, international cricket council, ICC अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। इसमें विजेता कौन रहे? तो सर विजेता आपका भारत है, दूसरा खिताब जीता है। कप्तान कौन थे? रोहित शर्मा। पहली बार कब जीता था? तो फर्स्ट टाइम जो जीता था सर वो आपका 2007 में जीता था, ठीक है। और जो इस बार सेकेंड टाइम जो जीता है ये आपका 2024 में जीता है। पहली बार के कप्तान कौन थे? तो सर जो फर्स्ट टाइम जीता था तो उसके कप्तान थे आपके एम एस धोनी थे, ठीक है। और इस बार के कप्तान कौन है सर? तो इस बार के कप्तान हमारे रोहित शर्मा है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं कि वर्ष 2024 में किसे तीसरी बार भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोले तो एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर पद पर नियुक्त किया गया है। कौन है सर? तो कोई और नहीं, none other than Ajit Doval. Ajit Doval ji को तीसरी बार भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बनाया गया है। अगला सवाल है कि जून 2024 में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन आईएसए का सौवां देश बन गया? कौन सा देश बन गया? सौवां देश बन गया है सर। ये चलिए ये सवाल आपके लिए मैं रखता हूं, ये आपके लिए, ये आपका होमवर्क रहेगा। ये आपको चाहो तो आप इसको कमेंट में इसका आंसर देना, कमेंट बॉक्स में इसका क्या देना। देखो इसे थोड़ा अंदाजा लगा सकते हो, ये देख लो झंडा भी लगा हुआ, कमेंट में इसका आंसर दे। ये आप सभी के लिए है कि जून 2024 में कौन सा देश आईएसए इंटरनेशनल सोलर अलायंस अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का सौवां देश बन गया। कौन सा बन गया है सर? तो ये आप हमें कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देंगे कि सौवां देश कौन सा बन गया है। <clears throat> चलिए इसके बारे में थोड़ा सा बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में इसकी स्थापना 30 नवंबर 2015 में हुई थी। कब हुई थी सर? इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना कब की गई थी? तो 30 नवंबर 2015 को की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो सर इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव हरियाणा में है, जिसको गुरुग्राम बोलते हैं। ये कहाँ पे है इसका हेडक्वार्टर? गुड़गांव में है। और इसके जो महानिदेशक है, जिसको कि मैनेजिंग डायरेक्टर बोलते हैं, तो इसके मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है सर? तो इसके मैनेजिंग डायरेक्टर अजय माथुर है। कौन है सर? अजय माथुर है। अगर मैं इसकी बात करूं कि नए सदस्य इसमें कौन कौन से जुड़े हैं, इंटरनेशनल सोलर अलायंस में जो नए सदस्य जो जुड़े हैं उनमें अगर मैं बात करूं, चलो यहां से मैं चलता हूं, तो पंचानवा देश अपना चिली है, छियानवा देश आपका हंगरी है, संतानवा देश आपका यमन है और अंठानवा देश आपका पनामा है और निन्यानवा देश आपका स्पेन है। और अब हमें कमेंट बॉक्स में बताना है कि सौवां देश कौन सा है जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस में जुड़ा है। ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि जो सौवां देश इंटरनेशनल सोलर अलायंस में जुड़ा है वो कौन सा देश है। मैं आपको पंचानवे देश बता दिया, चिली है, छियानवा देश आपका हंगरी है, संतानवा देश आपका यमन है, अंठानवा देश आपका पनामा है और निन्यानवा देश आपका स्पेन है। और सौवां देश वो कौन सा है वो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि हाँ विवेक सर सौवां देश ये जुड़ा है। ठीक है, चलिए अगला हम देखते हैं कि किसे प्रतिष्ठित पेन पिंटर पुरस्कार, पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया। किनको सम्मानित किया गया है सर? तो कोई और नहीं, फोटो देख के आपको पता लग रहा होगा कि ये कोई और नहीं बल्कि अरुंधति राय है। अरुंधति राय को पेन पिंटर पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। थोड़ा सा इनके बारे में देख लूं कि साहित्यिक योगदान के लिए एक महत्वपूर्ण मान्यता के रूप में बुकर पुरस्कार विजेता लेखिका, ये ऑलरेडी बुकर पुरस्कार विजेता, मैं इनके बारे में बता दूं कि जो अरुंधति राय हैं ऑलरेडी ये आपकी पहले से ही बुकर पुरस्कार विजेता हैं। अरुंधति राय को 2024 के लिए पेन पिंटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नोट में आप इसको थोड़ा नोट कर लेंगे अपने पेन कॉपी पे कि पेन पिंटर पुरस्कार 2023 में ब्रिटिश लेखक माइकल रोसेन को दिया गया था। दो सवाल यहाँ पे उठता है कि 2023 में पेन पिंटर पुरस्कार किसको दिया गया था? तो सर माइकल रोसेन को दिया गया था। और 2024 में किसको दिया है? तो ये आपके अरुंधति राय हैं। अगला सवाल है कि भारत के पहले एआई विश्वविद्यालय यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी के कुलपति पद पर किसे नियुक्त किया गया? किसे नियुक्त किया गया है सर? तो वो किए गए हैं साइमन मार्क को। साइमन मार्क को यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी का कुलपति के रूप में नियुक्त किया गया है। यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी के बारे में आपको बता दूं कि यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी की जो स्थापना हुई थी वो आपका 2009 में हुई थी। कब हुई थी सर? तो इसकी स्थापना 2009 में हुई थी। और इसका अगर हेडक्वार्टर की बात करूं, मुख्यालय की बात करूं, तो ये आपका मुंबई महाराष्ट्र में है। और इसके संस्थापक कौन है? तो सर इसके संस्थापक हैं तरुणदीप एस आनंद। इसके संस्थापक कौन है सर? तरुणदीप एस आनंद। चलिए अगला सवाल है कि 7 जून 2024 में किसे लगातार दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया? जून 24 में किसे लगातार दूसरी बार लोकसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? फोटो आपके सामने है, फोटो से आपको दिख रहा होगा, ये कोई और नहीं बल्कि ओम बिरला जी हैं। ओम बिरला जी को दूसरी बार लगातार लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है।
जून 2024 में किसे भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया? जून 2024 में किसे भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया, किनको किया गया है? तो वो है सर आपके एन एस राजा सुब्रमणि। कौन है sir? N S Raja Subramani. Lieutenant general N S Raja Subramani भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख होंगे। ये लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी की जगह लेंगे। किसकी जगह लेंगे सर? तो आपके उपेंद्र द्विवेदी की जगह लेंगे, ठीक है। और भारतीय सेना की मैं बात करूं, अगर मैं इंडियन आर्मी की बात करूं तो इंडियन आर्मी की स्थापना 1 अप्रैल 1985 में हुई थी और इसकी हेडक्वार्टर कहां पे है? तो नई दिल्ली में है। और वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? आर्मी चीफ कौन है sir? Chief of army staff, तो ये है आपके उपेंद्र द्विवेदी जी, ठीक है। यहाँ पे क्या क्या हमें फैक्चुअल चीजें जानने को मिली कि lieutenant general S N Raja Subramani भारतीय सेना के अगले उप प्रमुख होंगे, ठीक है। ये किनके जगह लिए हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी की जगह लेंगे। और भारतीय सेना की बोले तो इंडियन आर्मी की स्थापना कब हुई थी? तो 1 अप्रैल 1985 को हुई थी और मुख्यालय नई दिल्ली में है इसका। और थल सेना अध्यक्ष कौन है सर? तो उपेंद्र द्विवेदी है। हेनले एंड पार्टनर्स ने Henley private wealth migration report 2024 जारी की है, ठीक है। करोड़पतियों की पलायन के मामले में भारत तीसरे स्थान पे है। करोड़पतियों की पलायन के मामले में भारत कितने स्थान पे है सर? तो भारत तीसरे स्थान पे है, ठीक है। 2024 में कुल 1,28,000 करोड़पतियों के देश छोड़ने की उम्मीद है। 2024 में 4300 भारतीय करोड़पतियों के देश छोड़ने की उम्मीद है। यूएई दुनिया के करोड़पतियों के लिए बसने के लिए शीर्ष विकल्प के रूप में उभरा है। जितने भी भारत के करोड़पति हैं ज्यादातर वो कहां पे जा रहे हैं सर? तो यूएई जा रहे हैं, यूनाइटेड अरब ऑफ इमिराट्स जा रहे हैं, ठीक है। उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एन, जो एनएसए आप देखे थे कि अभी एनएसए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अभी कौन है? सबको इसके पहले आपको बताए थे अजीत डोभाल हैं। लेकिन अगर आप पे पूछ देगा कि उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, अगर वाइस एनएसए पूछ देगा तो कौन है? तो वाइस एनएसए कोई और नहीं बल्कि विक्रम मिस्त्री है। कौन है सर? विक्रम मिस्त्री को अगला विदेश सचिव नियुक्त किया गया है, ठीक है। विक्रम मिस्त्री विनय मोहन क्वात्रा का स्थान लेंगे, जिन्हें इस वर्ष मार्च में 6 महीने का विस्तार दिया गया था। अगला सवाल है कि जून 2024 में किसे 12वें विश्व हिंदी सम्मान 2023 से सम्मानित किया गया? तो सर 12वें विश्व हिंदी सम्मान 2023 से उषा ठाकुर को सम्मानित किया गया। किनको सम्मानित किया गया सर? तो उषा ठाकुर को सम्मानित किया गया। और ये आज का आखिरी सवाल है कि राष्ट्रीय सांख्यिकी, आखिरी नहीं अभी तो और भी सवाल है।
राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे 2024 कब मनाया गया है? तो सर ये आपका 29 जून को मनाया गया है। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस हर साल 15 जून को मनाया जाता है। वर्ष 2024 का थीम आपात स्थिति में वृद्ध व्यक्तियों पर spotlight, spotlight on older person in emergencies. यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ESA, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह के भूमध्य रेखा के पास विशाल थारिस ज्वालामुखियों पर जमे हुए पानी वाटर फ्रोस्ट का पता लगाया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जबकि यह क्षेत्र काफी गर्म माना जाता है, है पर पानी का जमना मंगल ग्रह के वायुमंडल के बारे में हमारी पूर्व धारणाओं को बदलती है। अगला सवाल है कि बहुत बेहतरीन सवाल है, ये जो सवाल आपके सामने है ये बहुत बेहतरीन सवाल है और ये सच बता रहा हूं मेरा फेवरेट भी सवाल है ये कि जून 2024 में उत्तराखंड राज्य के जोशीमठ नगर तथा कोसिया कुटौली तहसील का नाम बदलकर क्या किया गया है? तो सर इसका नाम बदलकर ज्योतिमठ और कैंची धाम कर दिया गया है। आपको मैं बता दूं कि ये जो देख रहे हैं जोशीमठ नगर और कोसिया कुटौली तहसील, ये जो कैंची धाम या ज्योतिमठ देख रहे हैं ये किस लिए फेमस है सर? तो बाबा नीम करोली का नाम हर किसी ने सुना होगा। बाबा नीम करोली, बाबा नीम करोली का नाम हर किसी ने सुना होगा। तो ये वही का जगह है सर जिसका नाम बदल के ज्योतिमठ और कैंची धाम कर दिया गया है। अगला सवाल है और ये आज का आखिरी सवाल है कि जून 2024 में लॉन्च हुई पुस्तक I have the streets a cutie cricket story किसकी आत्मकथा है? I have the streets a cutie cricket story किसकी आत्मकथा है? तो सर ये ऑटोबायोग्राफी के बारे में पूछ रहा है किसकी है सर? तो आर अश्विन की ऑटोबायोग्राफी है। ये था सर आपका आज का करंट अफेयर का आखिरी सवाल, ठीक है। तो वैसे बच्चे जो सच में चाहते हैं कि मैं जिंदगी में पढ़ूं, आगे बढ़ूं, नौकरी लूं, घर वाले को एक सही डायरेक्शन दूं, जिंदगी में आगे बढ़ूं, खुद के अपने बल पे आगे आगे बढ़ूं और अपने पैरों पे खड़ा हो जाऊं, तो आप जल्द से जल्द हमारे VSR ADDA में जुड़ जाएं। और अगर आपको लगता है कि मेरे पास पैसे नहीं है पढ़ने के लिए तो कोई बात नहीं, आप कुछ मत करो, nine five two one five one four two seven six पे एक मैसेज करना कि सर मैं पढ़ना चाहता हूं बट मेरे पास पैसे नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं कि VSR ADDA की तरफ से आपको फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैं आपको यहाँ से पढ़ाई आपको स्टडी दूंगा, ठीक है। और ये इसी नंबर पे आप चाहे तो ये टेलीग्राम नंबर भी है और ये व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर भी है, आप चाहे तो इस पे मैसेज कर सकते हैं, बोल सकते हैं सर मेरे को पीडीएफ चाहिए इस चीज का, आपको यहाँ पे पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो चलिए, हमें बहुत अच्छा लगा कि आप इतने अच्छे से जुड़े थे हमारे साथ। फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep signing off, जय हिंद।